हलो फ्रेंड्स आपका अपने इट्यूप चैनल दब प्रोटेकिंग क्लासें स्वागत है तो एक वार मैं फिर से आप लोग के साथ हूँ अभी के समय आप लोग के लिए बहुत ही क्रिटकल सिच्वेशन है कहता है ना कि एक्जाम के पहले का जो 10 से 15 दिन होता है 15 से 20 दिनों का समय होता है इसी में सारा का सारा ना इतिहास रचा जाता है एक्जाम रिजल्ट का और वो समय आपके पास है कहने का मतलब आपके जीवन का सबसे किमती समय है ये सबसे किमती और इसकी कीमत सिर्फ आप समझ सकते हैं और कोई नहीं और कोई नहीं समझ सकता और मैं जानता ह लिए आज बहुत अच्छी बाते पास से दस मिनिट में बहुत अच्छे सजेशन्स देने वाला हूँ एक्जाम टाइम कैसे प्रिप्रेशन करना इससे रिलेटेड दो बाते याद रखेगा अपने आपको कभी यह महसूस नहीं होने दिजेगा कि मैंने तो आप सब कुछ कर लिया जिस दिन आपने ये सोचा कि मैंने तो सारा सब्जेक्ट कम्पलीट कर लिया बस उसी दिन आपका दैंड हो गया अपने आपको क्या याद दिलाना है कि हमने कर लिया लेकिन अभी और करेंगे फिर से क्या करेंगे तो जो कर लिये हैं उसको फिर से revision करेंगे कहने का मतलब बार बार कोशिस करना है बार बार revision करना है ट्राइ करना एक ही कोशन को बार बार पढ़ना है जब तक पढ़ते रहिए जब तक कि आपका अभी exam complete ना हो जाता है all to all paper का revision इस तरह से करेंगे लिखते रहिए पढ़ते रहिए लिखते रहिए लिखते रहिए पढ़ते रहिए लिखते रहिए लिखते रहिए पढ़ते रहिए लिखते रहिए लिखते रहिए लिखते रहिए लिखते रहिए लिखते रहिए पढ़ते रहिए बस इसको इसी मे को सांत रखना अभी के समय में बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है नहीं तो कहीं इस पे यह प्रेसर हा भी हो गया ना तो आप आप आफ कंट्रोल चले जाओगे और जब कुछ चीजे आफ आफ कंट्रोल होती है तो उसको कंट्रोल करना impossible हो जाता है और वो हमारे लिए खतरनाक होता है नुकसांदे होता है तो इस बातों को ध्यान में रखेगा तो चलिया यह कुछ बाते आज जानते हैं success success क्या है कह रहा है कि success की सबसे खास बात होती है कि वो मेहनत करने वालों पे फिदा हो जाती है फिदा फिदा तो आप खुवी मेहनत करते हैं पर मेहनत करने का भी एक क्या होना चाहिए सही direction होना चाहिए कि हमें किस तरह महनत करना है जैसे देखिए आप सोच करके देखिए आपका जो एक्जाम होता है वो descriptive होता है 70 नमबर के questions आते हैं जिसमेंसे 20 तो objective होते हैं एक नमबर के 20 objective question होते हैं बाकी 4 नमबर के 5 question और 6 नमबर के 4 question 5 question और descriptive question 6 गुने 5 आती है शे 530 ये total कितना हो गया 70 मस दीखिए परिशानी कहांपे आती है हम लोग क्या करते हैं जूक पे करते हैं रट लेते हैं याद कर लेते हैं पर लिक करे के अभयास नहीं करते हैं वहाँ पे जाते हैं 4 नमबर वाले कोशन पाचो को कैसे डिल करना है पता चलता है चार नमबर वाले कोशन पाचों बना रहा है तब तक हमारा दो घंटा वीद जाता है लाश्ट के एक घंटे में ये छे नमबर वाले पाच कोशन हमको कम्पलीट करने होता है तीन सारी कनफ्यूजन्स ये ऐसी परेसानी आपके साथ नहों इससे बचिए और क्या करिये तो क्या करिये क्या करिये तो बार बार लिख करके अभ्यास करिये अभ्यास करिये लिख करके लिख करके पढ़िये लिख करके पढ़िये लिख करके पढ़िये लिख करके पढ़िये बनना है आपको अब ये आपको सेलेक्ट करना है कि आपको बिनर कैसे बनना है तो कैसे बनना है तो लिक लिक करके अभ्यास करना है तो ये सारे को जब आप बिनर जैसा अभ्यास कर लोगे मेहनत कर लोगे तो आपको क्या करना पड़ेगा एक आपको एक्जाम देना जान जाएएगा समझ जाएगा तो उसके बाद अगली बार जो गलतियां इस बार होगी उसको आप नहीं करिएगा तो इसलिए नीड ओफ एक्जाम क्यों पड़ा ये आपको समझ में आ रहा होगा तो इस तरह से हम लोगों ने जाना कि एक्जाम के पहले एक्जाम कि इतना important ह तो आप exam के पहले exam session में join हो सकते हैं, double taking classes, both gear, road, buddha apartment के सामने आपका स्वागत करती है, exam के पहले exam session में, इसमें जो forum fill up का date है, वो 1 September आपका start हो चुका है, आप में इसमें forum fill up कर सकते हैं, और 8 तारीक से होने वाले exam, में 8 से लेकर के 12 तारीक को जो होने वाला exam है, उसमें आपकी वो 4 सेम के हो, या 6 सेमेंस्टर के हो, इसका लाव उठा सके, तो बने रहे तो प्लिटेक्निक क्लास इसके साथ और भी ज्यादा update के लिए, और किसी तरह की कोई भी problem होती है, कमेंट करके जरूर बताएं, नेक्स्ट वीडियो में आपको उसका solution जरूर दिया तो जय हिंद आज के वीडियो में इतना ही, मिलेगा है।